हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन फ्री STOCK MARKET CLASSES के ऊपर जो वीडियो है उसको ज़रूर देख लेना कि सर आप स्टॉक से एग्जिट कब कर लेते हो। तो दोस्तों ये वीडियो को देख लेना, आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे शेयर प्राइस गिर गया, इसलिए मैं एग्जिट कभी भी नहीं करता हूँ, क्योंकि स्टॉक है तो कभी ना कभी प्राइस गिरेगा। हाँ, उसके पीछे के क्या रीजंस है तो ये वाला वीडियो देख लोगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर ये 10 रीजंस मुझे पता चले कि कंपनी में ये चीज़ें चल रही है तो फिर मैं उस कंपनी से एग्जिट यहाँ पे ज़रूर कर सकता हूँ। तो इस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगा। एंड अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है, दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल भी जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। तो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। आज तो एंड कल भी अगर हम लोग बात करें, दो दिन तो बाजार तो यहाँ पे बंद रहेगा, बट जो टेंशन यहाँ पे है वो अभी भी यहाँ पे बरकरार है। आप सब लोग पता है रशिया वर्सेस यूक्रेन की अगर मैं बात करूँ, जो अभी के लेटेस्ट अपडेट सामने आ रहे हैं वो और भी टेंशन बढ़ाने वाली बात है, जो कि फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो लेटेस्ट खबरें यहाँ पे क्या चल रहा है एंड India से रिलेटेड जो सवाल यहाँ पे बार बार पूछा जा रहा था कि आप किसकी साइड लोगे, यूक्रेन की या फिर रशिया की, तो इससे रिलेटेड भी जवाब हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। तो ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को यहाँ पे इसी वीडियो में मिल जाएगी। शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले अमेरिकन बाजार के साथ। कल के दिन की बात करें तो अमेरिकन बाजार भी आप लोगों ने देखा है कि प्रेशर में ही क्लोज होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है, सिचुएशन ही वैसी है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता है रशिया वर्सेस यूक्रेन यही सबसे बड़ा मेन अभी का इवेंट यहाँ पे बन चुका है। एंड इसके चलते अभी कुछ जो खबरें सामने आ रही है वो अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो फिलहाल वो अच्छी खबरें देखने को नहीं मिल रही है। जैसे कि आज के दिन की बात करें, सैटरडे की बात करें, सैटरडे मॉर्निंग ये बताया जा रहा है, कहाँ से बताया जा रहा है दोस्तों, तो न्यूज़ एजेंसी राउटर्स की अगर हम लोग बात करें, उन्होंने ये यहाँ पे चीज़ें बातें की कि किसी ने तो ये विटनेस किया। क्या विटनेस किया है कि यहाँ पे यूक्रेन में उनको कई जगह पे एक्सप्लोजन्स देखने को यहाँ पे मिल, मतलब मल्टीपल जगह पे यहाँ पे हम लोग को छोटे-मोटे ब्लास्ट भी यहाँ पे देखने को मिले हैं। तो ये भी चीज़ें फिलहाल तो यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। अग-, अगेन कहना चाहूँगा ये अभी तक कंफर्म यहाँ पे नहीं है, बट ये रिपोर्ट्स के जरिए ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। बहुत सारे अलग-अलग जगह से यहाँ पे क्रॉस एग्जामिनेशन की कोशिश की जा रही है, बट अभी तक तो ऑफिशियली कोई भी चीज़ देखने को यहाँ पे नहीं मिली है। उसी के साथ साथ the origin of the explosion की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वो भी अभी तक यहाँ पे क्लियर नहीं है। तो हम इतना तो कह सकते हैं कि अभी तक जो बेसिक इन्फॉर्मेशन सामने है, इतना हम बोल सकते हैं कि यूक्रेन में हम लोग को कई जगह पे यहाँ पे इस तरीके के छोटे-मोटे धमाके देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो दोस्तों नेक्स्ट सवाल यही रहेगा, तो सर क्या वॉर ऑफिशियली स्टार्ट हुआ है? तो अभी तक ऐसा कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट तो यहाँ पे सामने नहीं आया है। अगर ये वॉर जैसी चीज़ें होती है दोस्तों तो ये सभी जगह पे हम लोग को सेम रिपोर्टिंग होती हुई देखने को मिलेगी। मतलब अभी भी नहीं है, अभी भी बातचीत यहाँ पे हम लोग को फिलहाल तो चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। यूएस प्रेसिडेंट Joe Biden की अगर हम लोग बात करें, यहाँ पे फ्राइडे के दिन भी उन्होंने बताया कि उन्होंने मिस्टर पुतिन के साथ, जो रशियन लीडर है, उनके साथ बातचीत करने की यहाँ पे कोशिश यहाँ पे की है। बट फिलहाल उनका रवैया देखा गया तो ऐसा लगता है कि यहाँ पे आने वाले कुछ ही दिनों में या फिर हफ्ते भर में आप लोगों को शायद से वो यूक्रेन के ऊपर अटैक करते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। ये भी बातें उन्होंने यहाँ पे बताई है। अब ये सच है झूठ है ये तो वक्त ही बताएगा। उसी के साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट खबरें भी अभी हम लोग को देखने को मिल रही है। सैटेलाइट कुछ पिक्चर्स यहाँ पे सामने आ चुके हैं जहाँ पे बताया जा रहा है कि यूक्रेन की जो बॉर्डर है वहाँ पे आप लोगों को रशियन जेट्स देखने को मिल रहे हैं, ड्रोन्स देखने को मिल रहे हैं, मिसाइल्स भी यहाँ पे सारी चीज़ें मतलब पूरी तरीके से रशियन आर्मी रेडी है। ये भी सैटेलाइट पिक्चर से हम लोग को चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो नो डाउट हम लोग कह सकते हैं अभी तक जितने भी खबरें यहाँ पे सामने आ रही है वो ऐसी खबरें यहाँ पे देखने को मिल रही है कि यहाँ पे वो कभी भी अटैक यहाँ पे कर सकते हैं। सो करेंगे नहीं करेंगे ये तो मिस्टर पुतिन के और यहाँ पे डिपेंड करता है कि वो आगे यहाँ पे क्या बोलते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो दोस्तों यस, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे पूछा गया था किसको, India को, कि India किसके साथ है। हालांकि India अभी तक किसी के साथ है ऐसा India के कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट देखने को यहाँ पे नहीं मिला था। एंड इसी के चलते दोस्तों रशिया ने India को thanks यहाँ पे बोल दिया है। आप देख सकते हैं Russia welcomes the India's balance independent approach on Ukraine situation. Yes, ना India ने उनको सपोर्ट किया ना इनको सपोर्ट किया है। एंड रशिया वैसे ही यही चाहता था। देखिए रशिया को कोई सपोर्ट की ज़रूरत नहीं है, रशिया ऑलरेडी स्ट्रांग है। यूक्रेन एक होप रख के चल रहा था कि यूक्रेन होप रख के चल रहा था मतलब अमेरिका इसमें इन्वॉल्व है, तो अमेरिका ये होप रख के चल रहा था कि India यूक्रेन का साथ देगा। बट फिलहाल अभी भी India यहाँ पे बैलेंस अप्रोच ही लेकर चल रहा है एंड वो बिल्कुल एक सही अप्रोच है, क्योंकि मैं ऑलरेडी आप लोगों को बोल चुका हूँ कि यहाँ पे India मतलब ऑलरेडी कोविड के चलते हम सभी लोग यहाँ पे ऑलरेडी इतना ज़्यादा मतलब इकोनॉमिकली डैमेज हो चुके हैं। एंड आगे अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ऐसे पॉलिटिकल इवेंट में इंक्लूड होना, ये भी एक बहुत ही ज़्यादा मतलब इन्वॉल्व होना ये बहुत ही ज़्यादा फिर सरदर्द यहाँ पे साबित हो सकता है। एंड खास करके तब जब पूरी दुनिया भर के बाजार में इमर्जिंग मार्केट में India नंबर वन पे चल रहा है। सो ये सारी बातें देखकर डिसीजंस यहाँ पे लेने पड़ते हैं दोस्तों। वर्ल्ड वॉर इतना ईजी नहीं है होने के लिए, जैसे मैंने आप लोगों को कहा हर कोई यहाँ पे कोविड के चलते यहाँ पे परेशान हो चुका है। एंड अभी अभी कुछ लोगों की मतलब कंट्रीज़ की अगर हम लोग बात करें इकोनॉमी थोड़ा थोड़ा रिकवर हो रही है। सो ऐसे वक्त में वॉर जैसे सिचुएशन में किसी के साथ पार्टिसिपेट होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो इसीलिए हर कोई यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि यूक्रेन एंड रशिया को ही ये मामला मतलब सुलझाने के लिए यहाँ पे आगे जाने के लिए यहाँ पे दे सकता है। सिर्फ हम कह सकते हैं कि यूएस थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट दिखा रहा है, इसके चलते थोड़ा हम लोग को माहौल और भी गर्म होते हुए देखने को मिला, क्योंकि यूएस ने यूक्रेन का साइड पकड़ लिया तो चाइना सीधा सीधा अभी रशिया के साइड यहाँ पे आ चुका है। सो ये एक चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। Then दोस्तों एक डेंजर, डेंजर मतलब क्या, एक ऐसा खबर सामने यहाँ पे आया है किसके ओर से, अमेरिका के ओर से। ये अमेरिका का बहुत बड़ा दावा है जो कि यहाँ पे वो कर रहे हैं। और दोस्तों ये आज के दिन की बात नहीं है, कल के दिन से ही अमेरिका की अगर हम लोग बात करें उनके अलग-अलग इंटेल्स रहते हैं, आप सब लोगों को पता है। सो उन्होंने ये बताया है कि रशिया एक्चुअल में वॉर चाहता है, वो यूक्रेन को नाटो का सदस्य बनने के लिए मतलब राजी है ही नहीं, राइट। अगर एक बार हो गया तो फिर यूक्रेन चला गया हाथ से, ऐसा ही रहेगा। सो रशिया वॉर यहाँ पे चाहता है यूक्रेन के साथ, वो यूक्रेन को मतलब हथियाना भी चाहता है। एंड इसके लिए देखा गया तो वो क्या कर रहे हैं कि रशिया के ही लोग यूक्रेन में जाकर रेडी हो चुके हैं एंड वो खुद से ही क्या करेंगे, रशिया के ऊपर अटैक करेंगे, ये दिखाने के लिए कि देखिए यूक्रेन ने हमारे ऊपर अटैक किया, तो फिर रशिया को रीज़न मिलेगा एंड बाद में वो अपने सोल्जर्स के साथ यहाँ पे यूक्रेन में एंट्री करेंगे एंड वॉर स्टार्ट हो जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा मतलब हम कह सकते हैं एक दावा किया है अमेरिका की इंटेलिजेंस ने कि ऐसी इस तरीके की भी हरकतें यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। मैं अगेन कह रहा हूँ, किसी को कुछ नहीं पता, हम लोग India में बैठे हुए ये सारी चीज़ें रिपोर्टिंग के जरिए, सोर्सेज के जरिए सामने आती रहती है, वही मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ। अभी इसमें से कितने परसेंटेज सच है, कितना झूठ है, ये तो पता नहीं, बट एक बात तो पक्की है दोस्तों, फिलहाल का जो माहौल है वो प्रेशर वाला है, वो साफ साफ हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। दुनिया भर के जितने भी बाजार अगर हम लोग देखेंगे वो सारे के सारे हम लोग को फिलहाल तो प्रेशर में देखने को मिल रहे हैं। आज के दिन की बात करें, कल के दिन की बात करें, बाजार तो क्लोज रहेंगे, बट जितने भी बाजार है सभी के सभी प्रेशर में। एंड खास करके अगर हम लोग रशियन मार्केट की बात करें तो रशियन मार्केट भी अभी भी अगर हम लोग बात करें कल के दिन के भी हिसाब से जो क्लोजिंग थी, भयंकर यहाँ पे प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल रहा है, क्योंकि जैसे हम लोगों ने देखा कि वॉर जैसी सिचुएशन अभी भी बनी हुई है जो कि हम लोग को देखने को मिल रहा है। प्लस Joe Biden ने यह भी कह दिया है कि हफ्ते भर के अंदर अंदर यहाँ पे आप लोगों को रशिया मतलब वॉर कर डिक्लेयर करते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है, यूक्रेन के ऊपर वो धावा भी बोल देगी, ये भी Joe Biden ने यहाँ पे फिलहाल तो बोल दिया है। सो वीडियो को क्लोज करने से पहले एक बार रशिया का जो इंडेक्स है उसको हम लोग थोड़ा ज़्यादा अभी देख लेते हैं। अमेरिकन बाजार देख के अभी ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा जितना रशिया का मार्केट, रशिया का मार्केट पूरा मतलब अमेरिकन बाजार को नचा रहा है, आप ऐसा भी बोल सकते हैं। देखिए चार परसेंट की गिरावट है मार्केट में, इंडेक्स में आप अंदाज़ा लगा सकते हो। एक महीने की बात करें, छः महीने की बात करें तो यहाँ पे इनका मार्केट सोलह से सत्रह परसेंट गिरा है, तीस परसेंट भी बोल सकते हो यहाँ पे अक्टूबर से लेके फेब तक। तो ज़रूर यहाँ पे तनाव बना हुआ है। एंड ये पूरा मार्केट दोस्तों ये न्यूज़ के ऊपर है, न्यूज़ जिस तरीके से आएगी उस तरीके से मार्केट रिएक्ट करेगा। अगर ये न्यूज़ सामने आ जाती है कि नहीं वॉर नहीं चाहिए, या फिर कोई मसला यहाँ पे हल हो रहा है, यूनाइटेड नेशन अगर कोई स्टैंड यहाँ पे ले रहा है, अगर रशिया उससे रिलेटेड बातें सुन रहा है एंड वो अगर ऑफिशियली स्टेटमेंट दे दे कि हाँ ठीक है हम लोग पीछे हट रहे, तब जाके मार्केट में गजब की तेज़ी आएगी, जो कि बीच में हम लोगों ने देखी थी पाँच, चार से पाँच परसेंट की तेज़ी। सो ये पॉसिबल तभी रहेगा जब वॉर नहीं होगी तभी। तो ये तो कंप्लीटली अभी न्यूज़ बेस के ऊपर मार्केट यहाँ पे आ चुका है। सो जैसे न्यूज़ रहेगी वैसे बाजार यहाँ पे रिएक्ट करेगा, इसीलिए क्रूड ऑयल को देख लेना, इंडेक्सेस को देख लेना, उससे हमें थोड़ा बहुत यहाँ पे अंदाज़ा यहाँ पे आता रहेगा। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को जितना भी अभी का लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन था वो यहाँ पे मिल गया होगा। आप चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड अगर अभी तक आपने demat अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर demat अकाउंट आप चाहो तो ओपन कर सकते हो। एंड लिंक के थ्रू ओपन करते हो मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना आपका नाम क्या है एंड कौन सा अकाउंट आपने ओपन किया है। तो पच्चीस वीडियो की जो लिस्ट है बेसिक ऑफ STOCK MARKET वो फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा। सो इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है तो मैं आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे अपडेट कर दूंगा। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।